Welcome to student, this is एक। इस वीडियो का टॉपिक रहेगा Madam Rides The Bus by Vallikkannan. Tenth CBSE board का एक चैप्टर है इंग्लिश सब्जेक्ट से रिलेटेड। इस स्टोरी को शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगा, यदि आपने अभी तक अपना पूरा कोर्स कंप्लीट नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको पूरे कोर्स की प्लेलिस्ट अवेलेबल करा दूंगा, उसमें आप अपना पूरा कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं। और मूव करते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपके एग्जाम से रिलेटेड या आपके कोर्स रिलेटेड आता है तो आप तक वो डायरेक्टली पहुंच जाए। सबसे पहले इस स्टोरी के मेन कैरेक्टर्स के बारे में जानते हैं। पहला मेन कैरेक्टर है वाली। ये एक लड़की है, फोकस्ड। फोकस्ड का मतलब होता है काफ़ी अपने काम के लिए डेडिकेटेड है, इंडिपेंडेंट, आत्मनिर्भर है, किसी पे डिपेंड नहीं है। अग्रेसिव, थोड़ी सी अग्रेसिव नेचर की है, मतलब थोड़ी सी गुस्सैल मान सकते हैं हम इसको। एट ईयर ओल्ड, इसकी उम्र आठ साल है। दूसरा कैरेक्टर है कंडक्टर, ए सैटायरिकल। सैटायरिकल का मतलब होता है मजाकिया, एक मजाकिया व्यक्ति है ये। काइंड पर्सन, लेकिन स्वभाव का बहुत ही दयालु टाइप है, बहुत ही गुड नेचर पर्सन है। इनकी माताजी हैं ए वर्ल्डली वाइज लेडी, मतलब दुनियादारी के बारे में बहुत बात जानती है और करती है। इसके अलावा एक इनकी आंटी है एन एफ्रंटेड लेडी, जो इनके पड़ोस की ही, मतलब सामने वाले घर में रहती है, और वो आंटी इनके घर पर आती है दोपहर में या किसी भी टाइम बात करने के लिए, टाइम स्पेंड करने के लिए। कहानी को शुरू करते हैं। पहला पार्ट में हम देखेंगे the girl named Vallikamai, in short Valli. इस लड़की का पूरा नाम है वाली माई। वाली माई इनका नाम है और शॉर्ट में इसको वाली बोलते हैं। Her favourite pastime was, इनका सबसे फेवरेट पास टाइम था। पास टाइम का मतलब होता है टाइम पास करने का माध्यम, किस तरीके से अपना टाइम स्पेंड करते थे, तो उसका तरीका था in front doorway watching in the street. घर के सामने जो इनकी गली है या रास्ता है, वहाँ पर ये गेट के सामने बिल्कुल खड़ी रहती थी और अपना टाइम स्पेंड किया करती थी, मतलब आते जाते लोगों को देख करके। खास करके उस टाइम पर the bus passing every hour, इनके घर के सामने से एक बस हर घंटा गुजरती थी, जिसमें नए नए पैसेंजर्स को देखती थी और उनको देख करके इसको काफ़ी अच्छा लगता था। फ्रॉम नियरेस्ट टाउन, ये जो बस होती थी, ये बस पास का ही एक टाउन है, एक शहर मान लीजिए छोटा सा, वहाँ पर हर घंटे आती जाती थी, तो उसको देखती थी। Valli desire to journey by bus. अब वाली की एक डिज़ायर बन जाती है कि वो बस से जर्नी करना चाहती है, उस बस में जो डेली हर घंटे देखती है उसमें वो ट्रेवल करना चाहती है।
So she collected all necessary details. अब ये क्या करती है कि खोज में लग जाती है कि ये गाड़ी यहाँ से किस टाइम चलेगी, वहाँ से किस टाइम आएगी, कितना किराया लगेगा, कितना टाइम लगेगा, ये पूरा डिटेल वो निकालना शुरू कर देती है। तो वहाँ भी जो आने वाले जो पैसेंजर्स हैं और जो अड़ोसी पड़ोसी हैं उनसे पूछताछ करना शुरू कर देती हैं और सारी डिटेल्स को इकट्ठा कर लेती हैं। उसको पता चलता है the town was six miles away, कि जो टाउन है जहाँ तक ये बस जाती है वो उनके गांव से लगभग छः मील दूर है। एंड थर्टी पैसे वन साइड फेयर, और लगभग तीस पैसे एक साइड उसका किराया लगता है। It takes forty five minutes one side, इसको जाने में एक साइड की डिस्टेंस कवर करने में पैंतालीस मिनट लगते हैं, तो आने जाने में मान लो नब्बे मिनट, मतलब डेढ़ घंटा, है ना। She should so she would go between one P M to two forty five P M. तो ये लगभग गाड़ी का जाने का टाइम है एक बजे दोपहर को, और फिर वहाँ पर वो पैंतालीस मिनट में पहुँच जाएगी। वो फिर पंद्रह बीस मिनट वहाँ पे रुकती है, तो ये मान लो कि एक से पौने दो तक वो पहुँची, पंद्रह मिनट रुकी तो दो बज गए, पौने दो से पंद्रह मिनट दो बज गए, और फिर दो बजे वहाँ से चल देती है, तो फिर ये पौने तीन बजे तक मतलब पैंतालीस मिनट में वापस आ जाती हैं। तो इसका मतलब इसमें पूरे लग जाएंगे आपके डेढ़ घंटा प्लस पंद्रह मिनट, मतलब पौने दो घंटे का टाइम इसको लग जाता है आने जाने में। यहीं पर इसका पहला पार्ट कंप्लीट हो जाता है। दूसरे पार्ट में one fine day she started her journey. तो एक अच्छा सा दिन है, उस दिन वो अपनी यात्रा को शुरू करती है। यात्रा को शुरू देखिए उस टाइम करती है एक बजे, जब इसकी माताजी सोई हुई है। अपनी माताजी को बताती नहीं है कि मैं कहाँ जा रही हूँ, क्योंकि आठ साल की लड़की को कोई अकेले वैसे भी नहीं भेजेगा, है ना। वाली बिहेव्ड सो कॉन्फिडेंटली, वाली ने, वाली का जो बिहेवियर था वो बहुत ही बोल्ड था, मतलब वो डरती नहीं थी किसी से। That's why the flirting conductor called her madam. इसलिए जो कंडक्टर था, जो मतलब मजाकिया टाइप व्यक्ति था, और वो उसके कॉन्फिडेंस को देख करके, उसके बिहेवियर को देख करके, क्योंकि उस कंडक्टर ने उसको बेटा बोल दिया था, तो उसने कहा कि मैं बेटा नहीं हूँ, मैं छोटी बच्ची भी नहीं हूँ, मैं मैच्योर हूँ। इसलिए यहीं पर बोला गया है टाइटल में Madam_Rides_The_Bus. मैडम का मतलब मैच्योर औरत। अब ये औरत तो है नहीं, लेकिन इसका बिहेवियर उसी प्रकार का है जैसे एक मैच्योर औरत बिहेव करती है, इसलिए इसको मैडम बोला कंडक्टर ने, ठीक है। She stood on the seat, वो सीट पर खड़ी हो जाती है, to see outside the window, खिड़की के बाहर झांकने के लिए, क्योंकि उसकी हाइट छोटी है तो खिड़की से बाहर झांकने के लिए, देखने के लिए जो नई नई चीज़ें हैं उसको देखने में दिक्कत आती है। जो विंडो पैनल है वो उसके आंखों के सामने आ जाता है, तो उस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन करते हुए सीट के ऊपर ही खड़ी हो जाती है।
The bus was going along the canal, तो यहाँ पर एक नहर है, उसके किनारे किनारे गाड़ी जाती है। देयर वर पाम ट्रीज, तो वहाँ पर वो देखती है कि वहाँ पर पाम, पाम के पेड़ हैं, ग्रासलैंड घास के मैदान हैं, डिस्टेंट माउंटेन्स, और वहाँ से दूरी पर माउंटेन्स को देखा जा सकता है, मतलब कुछ दूरी पर वहाँ पे माउंटेन्स भी हैं, उनको देखा जा सकता है। ब्लू स्काई, बिल्कुल नीला आसमान है, ग्रीन फील्ड, हरे भरे खेत हैं, तो ये सारी चीज़ें वो वहाँ पे देखती है। A foul smelling woman with ugly earrings, तभी वो देखती है कि उसके बराबर में एक औरत बैठी हुई है, बूढ़ी औरत है वो, फाउल स्मेलिंग, और उसमें तो बहुत बदबू आ रही है, है ना, साफ सुथरी नहीं है। अगली इयरिंग्स, उसके कान भी जो इयरिंग्स पहनी हुई हैं वो भी बिल्कुल मैले हो रहे हैं। च्यूइंग बीटल, और वो जो पान सुपारी होती है उसको भी चबा रही है, है ना। और ट्राई टू टॉक हर, उसने, उस औरत ने इस लड़की से, वाली से बात करने की कोशिश की, लेकिन इस लड़की को पसंद ही नहीं। इसने कहा कि दादी जैसा है, मुझे आपसे कोई बात नहीं करना है, आप शांति से बैठे रहे। तो आप इसका कॉन्फिडेंस लेवल देख सकते हो। पार्ट नंबर थ्री में आते हैं। She saved all the money from restraining her desires of peppermint, toys, balloons etcetera. अब ये यहाँ पर ये बताया गया है कि इस लड़की ने अपने पैसे का मैनेजमेंट कैसे किया। तीस पैसे एक साइड के लगते तो साठ पैसे लगेंगे टोटल, तो साठ पैसे इसने कैसे बचाए, है ना। तो इसने क्या किया, जो इसको पेपरमिंट, टॉयज, बैलून्स, मतलब जो इसकी शौक की चीज़ें थी, वो घर से पैसे लेती थी कि मुझे ये ख़रीदनी है, टॉफ़ी ख़रीदनी है, ये खिलौना ख़रीदना है, तो पैसे लेती थी लेकिन खर्च नहीं करती थी, अपने किराए के लिए बचाती थी। इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है रेस्ट्रेनिंग डिज़ायर। रेस्ट्रेनिंग डिज़ायर का मतलब होता है अपनी इच्छाओं पर कंट्रोल करना, ठीक है ना। उस तरीके से उसने पैसा बचाया। She managed herself from her mother. अब उसने ये भी ध्यान रखा कि उसकी माँ को भी पता ना चल जाए, कहीं वो डांट दे। उसके बाद ए यंग काउ, अब यहाँ पे बात आती है आगे की, ये तो पैसे की पूरा बता दिया कैसे मैनेज हुआ। अब जब वो रास्ते में जा रही होती है, उसने ग्रास लैंड, माउंटेन सारी चीज़ें देखी। इसके अलावा एक स्पेशल इंसिडेंट है जिससे आपके कई क्वेश्चन बन सकते हैं। तो रास्ते में उसने एक यंग काउ, एक मतलब स्वस्थ और युवा गाय को देखा, tail high in the air, जिस जो पूंछ हवा में उठा करके रनिंग वेरी फास्ट, बहुत तेज़ी से भाग रही थी सड़क पर, right in the middle of the road, बिल्कुल सड़क के बीचों बीच, तो मतलब गाड़ी को साइड नहीं मिल पा रही थी।
Right in front of the bus, बिल्कुल बस के सामने। द ड्राइवर हॉर्न, ड्राइवर ने हॉर्न दिया। बट शी रैन फास्टर, लेकिन वो हॉर्न सुन करके साइड में न जा करके और तेज भागने लगी, तो सड़क के बीचों बीच। दिस वाज वेरी फनी, ये बहुत ही हंसी मजाक वाला सीन था। फॉर वाली, वाली के लिए। Valli didn't get down from the bus at town bus stop. अब गाड़ी जो है उस टाउन के बस स्टॉप पर चली जाती है, लेकिन वाली गाड़ी से नीचे नहीं उतरती क्योंकि उसे ट्रेवल करना है शहर से, तो उसे कोई मतलब नहीं है। और फिर शहर अनजान जगह है, वहाँ जा कर के उसके साथ कुछ भी गड़बड़ हो सकती है। तो वो गाड़ी में ही जा कर के बैठती है और पंद्रह मिनट तक इंतजार करती है क्योंकि यही गाड़ी मुड़ करके वापस आएगी, ठीक है। और यहाँ पर लास्ट वाला पार्ट शुरू होता है। While returning she filled with sadness, जब वो वापस आ रही होती है तो अचानक से वो दुखी हो जाती है क्योंकि वो कुछ ऐसा देखती है जो बहुत ही अजीब हो चुका होता है। एज ए लवेबल, एक प्यारा सा ब्यूटीफुल क्रिएचर, बहुत ही शानदार सा प्राणी, द काउ, वही गाय जिसको उसने आते हुए दौड़ते हुए देखा था, है ना, लुक्ड हॉरिबल, बिल्कुल डरावनी सी दिख रही है। क्यों? She was hit to death, क्योंकि उसका किसी व्हीकल के साथ एक्सीडेंट हो गया है और इतना जोर का एक्सीडेंट हुआ है कि वो गाय मर गई है, है ना। ब्लड वाज ऑल ओवर, हर तरफ खून ही खून दिखाई पड़ रहा था। जाते टाइम कैसा लग रहा है? बिल्कुल शानदार। आते टाइम कैसा हो गया? बिल्कुल सैड हो गया सब कुछ। Now Valli no more wants to look outside the window. अब वाली इतनी परेशान हो गई है, उसका मूड इतना ऑफ हो गया कि वो खिड़की से बाहर झांकना ही नहीं चाहती। रीचिंग हर होम, अपने घर जाने के बाद, she found talking her mother with aunty. अब इसकी जो पड़ोसन आंटी है वो भी घर पे आई हुई है और देखते हैं कि इसकी माँ भी जागी हुई है। अब रिप्लाई कैसे करेंगे? मम्मी पूछती है कि भाई कहाँ थे, कैसे, है ना। So she managed them by changing the topic. और वो क्या करती है कि बात बात में टॉपिक को ही चेंज करवा देती है, तो वो बात रफा दफा हो जाती है। तो इस प्रकार से ये आपकी स्टोरी कंप्लीट हो जाती है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। यदि कोई डाउट रहता है तो कमेंट कीजिए, और यदि डाउट नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, take care. यदि आपका कोई बड़ा भाई या बहन ट्वेल्थ क्लास में है तो उसका कोर्स भी यहाँ पर चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। Thank you very much, God bless you.